Hello and Welcome to Sports Fact, मैं हूँ आपके साथ अभिशेक भारदवाज IPL 2022 को लेकर जिन खिलारियों की लगतार fitness updates को लेकर आप लगतार उच्सुक हैं उन खिलारियों को fitness updates को लेकर हम आपके बीच हाजिर हो चुके हैं आपको बता दे कि इस वीडियो में हम बात करेंगे इन दो खिलारियों की पहला है रुतुराज गैकवार्ड और दूसरे खिलारी हैं आपके सामने दीपक चाहर क्यूंकि लगतार इनके fitness को लेकर आपके मन में लगतार जिग्यासा थी कि इनके fitness को लेकर कुछ updates आएं उन्हीं updates पर बात करेंगे जो updates आई हैं उन updates के खयाल से इन दोनों के खिलने पर लगतार अभी भी संसे बरकरार है और वो इसलिए कि CSK के CEO जो है कासी विश्वनाथन उन्होंने कहा है कि अभी NCA के अंडर में दोनों ही खिलारियों अपने fitness के उपर काम कर रहे हैं और जब तक NCA के तरफ से कोई updates नहीं आती है तब तक हम किसी भी तरीगे का कोई फैसला नहीं ले सकते हैं और नहीं इन खिलारियों को बारें बता सकते हैं कि यो दोनों खिलारी कब से टीम को जॉइन करेंगे और इसके पहले आपको बता दी कि दिपक चाहर को लेकर उन्ह खाई दे रहें अब तक के रिपोर्ट के अनुसार और साथी साथ अगर बात करें रुतुराज गैकवार्ट की तो इनके injury के जो बात है इनके खेलने पर भी असंसर भी बरकरार है NCA के तरफ से जो रिपोर्ट साएंगी जो रियाब में जिस तरीके से अपने फिटनेस पर काम कर रहे हैं उसको लेकर जो कुछ भी रिपोर्ट साएंगी उसके बाद ही कही ना कहीं CSK मैनेजमेंट इन दोनों खिलाडियों को लेकर फैसला करेंगी लेकिन इस बीच एक बड दीपक चाहर की तो IPL 2022 में बहुत ही शांदार तरीके से कह सकते हैं CSK ने जो इनकी उपर खास कर बीडिंग की ओवरॉल अगर CSK की बीडिंग के बात करें तो ओवरॉल CSK की बीडिंग उतनी अच्छी नहीं रही जिस तरीके से चार टाइम्स के IPL के चैंपियन टीम को करनी चाहिए थी लेकिट फिर भी अगर बात करें दीपक चाहर के मामले में तो कहीना के CSK ने जो पासा फेका वो कहीना के उस पासिक से ये तुर्प काईक का उनके टीम में शामिल होने में CSK के खेमे ने सफलता पाईए 14 करोर की एक भारी भरकम बोली जो है वो दीपक चाहर के पीछे लगी थी और इस भारी भरकम रकम का जो कह सकती जो रकम के बदली जो खिलाडी के फिटनेस को लेकर अपडेट से वो कहीना कहीं CSK टीम को परिशान करें लगतार इस पीछ आपको बता दे कि इन दोनों खिलाडियों के बारे में अगर बात करें तो खास कर रुतुराज गयकवाइट के बाद दीपक चाहर के बात करते हैं दीपक चाहर को लेकर लगतार जो अपडेट सारी है उसमें जो CEO है CSK के उनका जो है कहना है कि अगला 48 गंटा या लग सकता है और इस तरीके से अगर फिटनेस के अगर बात करें तो कहीं न कहीं अब लगतार CSK के फैंस दुआ कर रहे हैं कि लगतार जिस तरीके से इनके फिटनेस अपडेट को लेकर कि वो फिटनेस अपडेट जो है इनके फेवर में आ यानि CSK के फेवर में आ और इन द इतना जादा उत्सुक है दिपक्चार कुन्होंने अपने इस इंजोरी को दरकिनार करते हैं उसके ओपरेशन को भी दरकिनार करते हुए कहा है कि मैं IPL खिलना चाहूंगा IPL के बाद मैं ओपरेशन कराने के लिए त्यार हूँ लेकिन अगला 24-47 घंटा जो है वो CSK फैंस के के लिए भी भाड़ी है इन खिलारियों के लिए भी भाड़ी है और साथी साथ CSK की मैनेजमेंट के लिए भाड़ी है और इस बीच BCSI के तरफ से जो बयान है उसकी उम्मीद लगातार CSK के जो CEO है कासी विश्वनातन वो जता रहे हैं कि BCSI के तरफ से जो हमें इस मिलेंगे जो हमें अपडेट्स मिलेगी जो इन सी के तरफ से जो रिपोर्ट्स आएंगी इनके फिटनेस के वो इनके रिपोर्ट्स के बाद ही फाइनल के जाएगा कि कौन से खिलारी कब CSK के टीम के साथ जुडेंगे कब मैदान पर दिखेंगे लेकि 24-47 घंटी की जो जिस तरीके कि आएंगे उसी तरीके से इनके ऊपर फैसला लिया जाएगा और तभी इन दोनों चेरों को आप कब देख पाएंगे याईपल 222 में कितने मुकाबले के बाद देख पाएंगे वो सारी चीजे तभी किलिए हो पाएंगी जब NCA इनके उपर फिटनेस रिपोर लेकिन बाद में उन्होंने NCA जोइन करने के लिए हामी भर दी और इस बीच फिलाल हार्दिक पांडिया भी NCA में है और लगातार अपने फिटनेस पे काम कर रहे हैं तो एक तरफ जहां मेडिया ने गुजरा टैटन्स की जर्सी लॉंच के दौरान पुछा था कि हार्दिक आप क्या गंदबाजी करते हो भी दिखाए देंगे तो हार्दिक ने कहा था कि देखे ये जो है आपके लिए सर्प्राइज रहेगा तो सर्प्राइज दोनों ही तरफ से रहो सकता है जब तक NCA के रिपोर्ट्स में क्लियर नहीं हो पाता है कि हार्दिक का फिटनेस लेवल क्या है हार्दिक इस फिटनेस के साथ क्या बलेबाज और गंदबाजी दोनों कर सकते हैं कितने मुकाबले खेल पाएंगे शुरुवाती मुकाबले से खेल पाएंगे या नहीं खेल पाएंगे तमाम तरीके इस सवाल तब तक बरकरार रहेगी जब तक NCA के तरफ से इनके को लेकर कोई रिपोर्ट्स नहीं आ जाती है लेकिन हार्दिक ने जिस तरीके से कहा है कि ये आपके लिए सर्प्राइज रहा कि मैं सिर्फ बल्लेबाजी करूँगा या फिर गिंदबाजी भी करूँगा लेकिन कोच आशिश नहरा ने पहली कहा है कि हार्दिक अगर बतौर बल्लेबाज भी अपना योगदान देते हैं गुजरा टैटिंस के लिए ये बहुत बड़ी बात होगी लेकिन इस बीच आपको बता दे कि हार्दिक ने इस तरीके से कहा है सर्प्राइज वाली बात तो या तो सर्प्राइज पोजिटिव वे में भी हो सकती है या तो हार् 24 से 47 घंटे के जो बात कही जा रही है जिसमें इन दोनों खिलारी को रिपोर्ट्स आएंगे और साथी साथ हार्दिक पांडिया को लेकर NCA क्या रिपोर्ट्स देगे क्योंकि मुकाबली की जो शुरुआत है वो 26 मार्स से ही होने वाली है और बहुत कम वक्त बचार ऐसे मे इनके फिटनेस को लेकर जिस तरीके के लगतार अपडेट्स के कयास लगाए जा रहे हैं उसके लिए थोड़ा इंतिजार और करना पड़ेगा और अपडेट में देखेंगे कि क्या NCA जो है वो इन खिलारियों के फिटनेस को लेकर क्या कुछ अपडेट देगी आपको क्य क्या के ने आपको क्या उमीद है इन खिलारियों से इन खिलारियों के प्रदर्शन से और कब ये खिलारी जोईन कर पाएंगे अपने अपने टीमों को आप प्लीज कमिंट बॉक्स में जरूर कमिंट करके बताएगा और वीडियो जगर अच्छे लगे तो चैनल को लाइक स सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और साथी साथ नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें